सो हलो एप्रिवन यह वीडियो क्लास वन के लिए है सब्जेक्ट है असिस्टिंग आज हम लोग चैप्टर नाइन डिसक्स कर रहे हैं इसके पहले वाले वीडियो में मैंने चैप्टर एट तक उसका चैप्टर उसी रिलिट जोगे उसके क्वेस्टन के वो करवा दिया है उससे स्टार्टिंग होता है तो स्टार्ट करते है इट इस दे लिजा फर्स्टे इन दे स्कूल शी वर्वेस्टै उस वर्ड़ी विजी विद उसके स्कूल बस सजाने वाली है हर स्कूल has a very big building with many classrooms और उसका स्कूल है जो उसके स्कूल के building है जो काफी बड़ा है और इस बिल्डिंग में काफी सारे classroom है जैसे आप लोग में से बहुत सरे बच्चे होंगे जो स्कूल वैंड से आते होंगे कुछ पहले आते होंगे, कुछ बाद में आते होंगे और obvious सी बात है आप लोग का जो स्कूल का first day होगा आप लोग के लिए काफी exciting होगा, सब कुछ नया होगा तो यहां भी किसी बच्चे के बारे में बात हो रही है जो कि अपना experience शेयर कर रही है तो देखिए, मैंने बताया है कि उसके स्कूल काफी, स्कूल बिल्डिंग काफी बड़ा है उसें बहुत सारी classroom है The morning assembly as well as the school functions are held in assembly hall फिर इसकी जो morning के assembly होती है और स्कूल के जो भी functions होते है वो इसके assembly hall में होते है आपके जो भी आपके assembly भी आपके field के ground, school के ground में होती है जो भी आपके school के functions होते है वो भी सारे assembly hall में होते है मैं साबके assembly ground में होती है The principal looks after the school, she sits in the principal room पर देखिए, जो principal है, वो school की दिखभल करते है तो यहाँ पे जो Lisa का school है, वहाँ principal कोई female है लेकिन आपके school में principal male है, miss principal sir तो वो principal office में बैठते हैं और भी जो भी non-official काम होता है, वो सारे principal office में होते है All teachers sits in the staff room और जो Lisa का school है, उसमें जो teachers है, वो सारे staff room में बैठते हैं इस video में यही तक देखते हैं, नेक्स video में पूरा chapter conclude करते हैं So till then, thank you